राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे धनी कारिक्रमों की शंखला क्या है हमारी चारों ओर। क्या है हमारे चारों ओर। भूगोल शिक्षन के कारिक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तुत है उच्चतर माध्धमिक कक्षा के चात्रों हे तू एक वारता कि वारता का यह कारिक्रम एन्सी ई आर्टी दौरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भारत लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्षक है वार्षिक योजनाए 1966 से 1979 चोथी पंच वर्षिय योजना के बजाए 1966 और 1979 के मध्य तीन वार्षिक योजनाएं बनाई गई थी इन योजनाओं में पैकेज कारक्रमों को अपनाया गया पैकेज कारक्रमों में सुनिष्चित वर्षा और सीचाई वाले चैनित क्षेत्रों में अधिक उपज देने वाले बीच, उर्वरक, पीडक नाशी और रिण की सुविधाएं उपलब्ध कराई गई इसे गहन क्रिशिय जिला कारक्रम के नाम से जाना जाता है परिणाम स्वरूप क्रिशिय उत्पादन में उलेख निय वरधी होने लगी अधियोगिक विकास में भी मामूली सा परिवर्टन हुआ 1968 से 1979 में अध्योगिक उत्पादन में पुना व्रिद्धी होनी शुरू हुई चौथी पंचवर्षिय योजना 1979 से 1974 इस योजना के प्रमुख उद्देश थे पहला विकास की गति को तेज करना दूसरा कृषिय उत्पादन में उतार चड़ाव को घटाना तीसरा विदेशी सहायता की अनिश्चितिताओं के प्रभाव को कम करना चौथा कमजोर तथा कम विक्सित क्षेत्रों की अर्थ व्यवस्ता को उत्प्रेरित करने के लिए उद्द्योगों को सारे देश में फैलाया गया सामाजिक न्याय के साथ विकास को प्रोथसाहित करने वाले कारक्रम तैयार किये गए योजना में शिक्षा और रोजगार के द्वारा साधनहीन और कमजोर वर्ग के लोगों की दशासुधारने पर विशेश बल दिया गया पांचमी पंचवर्षिय योजना 1974 से 1989 इस योजना में चौथी योजना के दोरान शुरू किये गए उपायों का विस्तार किया गया इससे गरीबी के उन्मूलन पर विशेश ध्यान दिया गया इस योजना में प्रादेशिक तथा क्षेत्री विकास के नियोजन में निदेशक नीतियों तथा कार्यक्रमों के प्रमुग घटक थे। पिछडे हुए क्षेत्रों में अंतह प्रादेशिक आबंटन नीती और द्योगिक द्रिष्ट से पिछडे क्षेत्रों में प्रोचसाहन नीती, कुछ विशिष्ट समस्याउं वाले क्षेत्रों में उप योजना विधी तथा सामाजिक नियाए पांचवी पंचवर्ष ये योजना का प्रमुख लक्षण था, देश के चुने हुए जनजाती एक्षेत्रों, पहाडी एक्षेत्रों और सूखा प्रबल एक्षेत्रों के लिए उप योजनाएं तयार करना उप योजना विधी में सामान्य विकास के क्रम को जारी रखना था, इसके लिए राज्य की योजना राशियों में से विशेश केंदुरिये सहायता का प्रावधान किया गया इस योजना में समानता और बराबरी की पूर्व निर्धारित कसोटी पर आधारित एक राष्ट्रिय कारक्रम शुरू किया गया इस कारक्रम में विभेन क्षेत्रों और वर्गों के समुदाय की न्यूनतम आवश्यक्ता को पूरा करने के उपाय किये गए यह विशेश रूप से क्रामोन्मुख कारक्रम था इसे समुदाय या समाज के कमजोर वर्गों की सामाजिक आर्थिक दशाएं सुधारने के लिए बनाया गया था छटी पंचवर्षिय योजना उन्निस सो असी से उन्निस सो पिच्चासी गरीबी हटाना इस योजना का सबसे बड़ा लक्ष्य था योजना की कार्यनीती पुनियादी तोर पर यह थी कि क्रिशी और उद्ध्योग दोनों की ही अवसंगरचना को एक साथ मजबूत किया जाए स्थानिय स्तर पर विशिष्ट लोगों का सहयोग लिया गया राष्ट्रिय आय में अपेक्षक्रित गरीबों की भागीदारी बढ़ाने के लिए विभिन पुनर वित्रन उपायों की सिफारिश की गई साथमी पंचवर्षिय योजना उन्निस सो पिच्यासी से उन्निस सो नब्भे इस योजना के मूल सिध्धांत ये थे विकास, आधने की करण, आत्म निर्भरता और सामाजिक न्याय इन्ही सिध्धांतों को ध्यान में रखकर खाद्यानों का उत्पादन, उत्पादक्ता और रोजगार के अफसर बढ़ाने के लिए नेतियां और कारेक्रम बनाए गए उत्पादक रोजगार के अफसर बढ़ाने को अत्यधिक महत्वपूर्ण माना गया वार्षिक योजनाए 1990 से 1992 ततकालीन राजनीतिक दबावों के तहट सात्वी योजना के बाद दो वार्षिक योजनाए शुरू की गई सामाजिक परिवर्थन और रोजगार के अधिक से अधिक अफसर जुटाने के लिए इन वार्षिक योजनाओं में विशेश जोर दिया गया था आठवी पंचवर्षिय योजना 1992 से 1997 1991 में नई आर्थिक नीती विशेश रूप से नई और द्योगिक नीती की घोशना की गई इन्ही नीतियों को ध्यान में रख कर यह योजना तैयार की गई थी इनमें धाजगत समायोजन नीतियां बहुत महत्वपूर्ण थी उदारी करण के अनेग उपायों की घोशना की गई निजी क्षेत्र के विकास में विशेश रूप से और द्योगिक विकास में महत्वपूर्ण भूमी का प्रदान की गई अर्थ विवस्था के विभेन क्षेत्रों में बड़ी तेजी से प्रगती हुई आयात और निर्यात में भी भरपूर व्रिद्ध हुई तथा व्यापार घाटे में कमी भी दर्ज की गई नौवी पंचवर्ष ये योजना 1997 से 2002 इस योजना के उद्देश थे अर्थ विवस्था और समाज का सतत पोश्किये या ठिकाव विकास सभी के लिए भोजन और पोशन मूल भूत नियूनतम सेवाए सुनिश्चित करना जनसंख्य की वृत्धि को रोकना स्त्रियों और सामाजिक दृष्टि से सुविधा वंचित वर्ग का सशक्ति करन तथा पंचायती राज जैसी संस्थाओं को प्रुत्साहित करना नौवी योजना के दौरान औसत वार्षिक वृत्धिदर योजना के निर्धारित लक्ष से नीचे रही दस्मी पंचवर्षिय योजना दो हजार दो से दो हजार साथ इस योजना में आठ प्रतिशत औसत वार्षिक वृत्धिक लक्ष प्राप्त करने का प्रावधान है आर्थिक विकास के अलावा इस योजना में मानव विकास के प्रमुख संकेतकों की निगरानी के लिए कुछ लक्ष निर्धारित किये गए हैं ये लक्ष हैं योजना की अवधि में 2007 तक गरीबी के अनुपात में 5 प्रतिशत अंखों की कमी करना श्रम शक्ति को लावकारी रोजकार के अवसर जुटाना दोहजार तीन तक सभी बच्चों को शिक्षा प्रदान करना तथा साक्षरता दर को 75 प्रतिशत तक बढ़ाना योजना में विकास के लिए अपनाई गई कार्य नीती में इनको शामिल किया गया है भारतिय अर्थ व्यवस्था में निचिक ख्षेत्र की भूमिका को और अधिक बढ़ाना अवसंग्रचनाव में वृधि का प्रावधान करना वित्य और मौद्रिक नीतियों में और अधिक लचीलापन लाना इस योजना में सभी राजियों के संतुलित विकास पर बल दिया गया है इस योजना में राष्ट्रिय लक्षियों के अनुरूप प्रत्येक राज्य के लिए विकास्तर और सामाजिक विकास के अलग-अलग लक्ष्य निर्धारित किये गए हैं इस योजना में ये भी शामिल हैं समानता, सामाजिक न्याय, चालू योजनाओं को पूरा करना, सारवजनिक उपक्रमों का निजी करन, विशेश रूप से उनका जो ख्षमता से कम उत्पादन कर रहे हैं योजना का क्रियानवयन भारत में नियोजन की वास्तविक समस्याएं योजना निर्मान से नहीं, अपितु उनके क्रियानवयन से जुड़ी हैं केंद्री इस तर पर योजना बनाने का दायित्व योजना आयोका हैं लेकिन क्रियानवयन केंद्र और राज्य सरकारों के विभागों द्वारा किया जाता है राज्य, नियोजन के कार्य करने के लिए तैयार नहीं है कृशी के विकास और संबंधित क्रिया कलापों, ग्रामीन और नगरिये विकास, परिवार नियोजन, परिवहन नियोजन तथा ओद्योगिक विकास से जुड़ी नियोजन की समस्याएं जटिल होती है तथा इनके समाधान के लिए इनसे संबंधित विशेशग्यता की जरूरत होती है राज्यस्तर पर योजना बनाने और उसके क्रियानवयन के लिए राज्य में विशेशग्य नहीं मिलते इसलिए राज्यस्तर पर योजना संबंधित विभागों की चेत्रिय जरूर्तों को पूरा करने के लिए वित्रण संस्था का कार्य करती है अब ही आप सुन रहे थे ये वार्ता वाची का थी सुनीता चौहान कि विशे संयोजक प्रोफेसर राम जन्म शर्मा विशे संपादन आर्पी मिश्र आलेक एसकी शर्मा नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर धन्यंकन सतीश लाड़ी और दीपक पांड़ी नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान एवं प्रस्थुती वंदना अरिमर्दन